भगवान महावीर ने कहा, जब तक आत्मा संपूर्ण रूप से कर्मों से मुक्त नहीं होती तब तक वो चार जन्म अवस्थाओं में आती जाती रहती है। कभी नरक में जाती है तो कभी पशु पक्षी योनि में, कभी मनुष्य तो कभी देव योनि में। इन चार जन्म स्थिति के अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं है। बस आत्मा अच्छे बुरे कर्मों के हिसाब से इन चारों में चक्कर लगाती रहती है। इसी को चौरासी का चक्कर कहते हैं। यानी कभी देव तो कभी पशु, कभी मनुष्य तो कभी नरक का जीव। इन चार गतियों में सबको प्रिय है देवगति, जहाँ ऐशो आराम, आमोद प्रमोद की सब सामग्री विद्यमान है। इसे ही heaven या स्वर्ग भी कहते हैं। यहाँ रहने वाले जीव देव कहलाते हैं। देवों का शरीर वैक्रिय होता है, अर्थात वे अपने शरीर से कोई भी दूसरा रूप बना सकते हैं। एक साथ चाहे जितने रूप बना सकते हैं और बदल भी सकते हैं। इनके शरीर में बुढ़ापा, रोग इत्यादि नहीं आता। ये हमेशा जवान ही रहते हैं। न इनमें बाल्यावस्था आती है और ना ही वृद्धावस्था। देवताओं के शरीर में रक्त, मांस, मल, मूत्र इत्यादि नहीं होते। देव आयुष्य पूरा करने के बाद इनका शरीर कपूर की तरह उड़ जाता है। इस देवगति में वे ही लोग आ सकते हैं जिनके जीवन में संयम, त्याग, तपस्या, उच्च विचार, उच्च भाव, दूसरों को अपनी तरफ से जरा भी दुख नहीं देने की मनोवृत्ति होती है। दूसरों दूसरे शब्दों में कहे तो जो संसार में रहते हुए भी साधु जैसा जीवन बिताता है उसे ही स्वर्ग या देवगति मिलती है। जैसे बिजनेसमैन अपने बिजनेस में कई आइडियाज़ लगाकर उसे नेक्स्ट लेवल में लेकर जाता है, वैसे ही देवयोनि के सुखों से असंतुष्ट जीव चाहता है कि उसे स्वर्ग से भी ऊंचा सुख मिले और वो भी परमानेंट। तब ऐसे लोग परमानेंट सुख की चाह में निकल पड़ते हैं और वो परमानेंट सुख मिलता है इन चार योनियों की परिक्रमा या मुक्ति से। जब आत्मा अपने स्वपुरुषार्थ से उच्च से उच्च भावों में चली जाती है तब उसे इन चार योनियों से छुटकारा मिलता है, जिसे मोक्ष या मुक्त अवस्था कहते हैं। पर ये मुक्ति इतनी आसानी से नहीं मिलती, कई सैक्रिफाइस करने पड़ते हैं परमानेंट सुख के लिए। लक्ष्य जितना बड़ा होता है वो उतना ही बड़ा त्याग मांगता है। इसीलिए आपने देखा होगा हिमालय की गुफाओं में, चोटियों में, कंदराओं में साधुओं को साधना करते। कई लोग जो ऐसी साधनाएं करते हैं उनको लोग बेवकूफ़ समझते हैं। वे बेवकूफ़ नहीं, इंटेलिजेंट स्मार्ट है, जिन्हें छोटे-छोटे टेम्पररी स्वर्ग वाले सुख नहीं चाहिए, बड़ा वाला परमानेंट मोक्ष वाला सुख चाहिए। इसीलिए वे मार्ग में आने वाली हर कष्ट को सहन करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो क्षणिक या टेम्पररी सुख को स्वर्ग कहते हैं और एटर्नल या परमानेंट सुख या आनंद को मोक्ष कहते हैं। हालांकि स्वर्ग का सुख मनुष्य को मिलने वाले सुख से ज़्यादा समय व ज़्यादा आयु वाला होता है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मनुष्य का मैक्सिमम आयुष्य सौ साल का है तो देवों का है हजार करोड़ वर्ष का या उससे भी ज़्यादा, पर फिर भी वो है तो टेम्पररी। उसकी अवधि समाप्त होने पर उनको फिर से चारों योनियों में भटकना पड़ता है। जब मोक्ष या मुक्त अवस्था एक बार प्राप्त हो जाने के बाद आत्मा जन्म मरण के चक्कर से हमेशा के लिए मुक्त हो जाती है, परमानेंटली। फिर न जन्म होता है, न मरण और न ही कर्मबंध, सबसे मुक्ति मिल जाती है। तो कितने मोक्ष के इच्छुक हैं और कितने स्वर्ग के, कमेंट में बताएं।